ये गाईस कैसा आप सब लोग स्वागत आपके अपने चैनल रिव्यू फॉम में आज की वीडियो में हम बात करेंगे नोक्या के एक न्यू फोन के बारे में जो बहुत जल्द इंडिया में लॉंच होने जा रहा है रिसेंटली नोक्या ना अपडेट कराए कि बहुत जल्द अपने तीन कीपेड़ फोन लॉंच करने जा रहे है उसी में से एक फोन के हम बात करेंगे जो के कीपेड़ फिलिप फोन होने वाला है और इसका नाम है नोक्या 26 फिलिप 4G फोन इस वीडियो में जानेंगी कि आपको इस फोन के अंदर क्या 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 फीचर्स देखने को म सके तो सबसे प Agre by my power design को आपको आपके सामने स्क्रिन में देखने को मिल जाएगा normal आपको अने पर फ्लीप्पोन जैसा दिजाइन में देखने मिल दिस्प्ले आप एहां पर इस dysp SakraPank दिकतो इस फोन के अंदर आपको में 2.8 इंs Hit TFT डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और सेकेंडरी डिस्प्ले आपको 1.77 इंच की TFT डिस्प्ले देखने को मिल जाती है 0.3 Megapixel का आपको यहां पर कैमरा दिया गया विद LED Flash Memory की बात करें तो यहां पर आपको 48 MB की RAM, 128 MB की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है उसके साथ में आपको आपको आपर MicroLT का सपोर्ट मिल जाता है इस फोन के अंदर Unisoccer T107 चिपसेट यूज किया गया है उसके साथ में आपको आपको आपर 1 Giga Heart का CPU प्रोसेसर मिल जाता है फीचर की बात करें तो इस फोन के अंदर आपको Bluetooth, Wireless FM Radio, USB, Messaging, Browser, Game, Phone Book और Call Record जैसे सारे फीचर देखने को मिल जाते है यह फोन आपको Black, Blue और Red कलर में देखने को मिल जाएगा अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी की तो इस फोन के अंदर आपको 1450 MHz की Removable बैटरी देखने को मिल जाएगी जो कि आपके अराम से 2-3 दिन चल जाएगी अब हम बात करते हैं इसके प्राइस की तो यह फोन 5500 रुपिस के अराउंड इंडिया में लॉंच हो जाएगा और इसकी लॉंच डेट की बात करें तो यह फोन अगस्त में लॉंच हो सकता है तो दोस्तो यह था हमारा नोके 26 फिलिप फोन का रिव्यू जिसके अंदर हमने बात करी कि आपको इस फोन के अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाता है क्या इसका प्राइस है और कभी इंडिया में लॉंच हो सकता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना जा साथ अपने दोस्तों का शेयर करना और आपको इस फोन के अंदर कौन सा फीचर्स पसंद आया मुझे कमेंट करकर जरूर बताना थैंक्यू गाइस पर वाचिंग दिस वीडियो